नमस्कार, India News के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अनन्या बेदी। चीन में लगातार बढ़ते कोरोना के केसेस दुनिया भर के लिए परेशानी का सबब बने हुए हैं और दुनिया भर के लिए ये एक बड़ी प्रॉब्लम है कि आखिरकार, क्योंकि लगातार चीन में कोरोना के केसेस बढ़ रहे हैं और चीन इस बात को छिपा रहा है कि आखिरकार कितने मामले रोज़ आ रहे हैं, कितनी मौतें हो रही हैं। जिस तरह के वीडियोस सामने आ रहे हैं चीन से और जिस तरह की रिपोर्ट्स सामने आ रही हैं जिसमें ये कहा जा रहा है कि स्थितियाँ ये हो गई हैं कि जहाँ पर डेड बॉडी जहाँ से मिलती है वहाँ पर टोकन का सिस्टम चालू हो गया है। डेड बॉडीज़ को उठाने और रखने के लिए लोग नहीं हैं वहाँ पर, उसके लिए आवेदन किए जा रहे हैं। और स्थितियाँ ये हो गई कि लगातार डॉक्टर्स जो देखिए चीन की स्वास्थ्य व्यवस्थाएं किस तरह की स्वास्थ्य व्यवस्थाएं वहाँ पर होंगी और अब वो पूरी तरह से चरमराती हुई नज़र आ रही हैं, क्योंकि अस्पतालों में अब बेड्स की कमी है और बेड्स नहीं है। हालांकि ये काफ़ी दिनों से हमें देखने को मिल रहा है, लेकिन ये चीन जो है वो मानने को तैयार नहीं है और लगातार जो तमाम डेटा है वो छिपा रहा है। इसी बीच यूके स्थित एक स्वास्थ्य डेटा फर्म की तरफ से एक भविष्यवाणी की गई है जिसमें ये कहा गया है कि चीन में आने वाले समय में ऐसे हालात हो जाएंगे कि लगभग 9000 कोविड से मरने वालों का अनुमान है। यूके स्थित एक स्वास्थ्य डेटा फर्म की तरफ से ये भविष्यवाणी की गई है कि आने वाले समय में ऐसी स्थितियां हो जाएंगी कि चीन में हर दिन लगभग 9000 लोगों की जान जाएगी कोविड केसेस की वजह से। और साथ ही क्योंकि कोविड की जो ज़ीरो पॉलिसी वहाँ पर लगी हुई थी उसको रद्द करने के बाद जिस तरह से जो तमाम प्रतिबंध जो हैं वो सैंक्शन जो है वो हटा दिए गए, कैसे लोग सड़कों पर थे और उसकी वजह से केसेस जो हैं वो और ज़्यादा बढ़ गए। और अब ये अनुमान लगाया जा रहा है दिसंबर तक, यानी कि अब आखिरी 31 दिसंबर तक कि 1.86 करोड़ कोविड मामलों से मौतों की संख्या कम से कम 1 लाख हो सकती है, इस तरह का दावा है। लेकिन इन सब के बीच ज़रा समझने की ये ज़रूरत है क्योंकि जिस तरह से लगातार चीन के केसेस छिपाने के बाद इस पूरे मामले को लेकर चीन की आलोचना हुई, चीन अधिकारियों ने कोविड की स्थिति को लेकर चर्चा की है WHO के साथ, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए चर्चा हुई है जिसमें एक बार फिर से WHO के तरफ से ये कहा गया कि क्या स्थिति है चीन में कोरोना को लेकर, आप इसे बताइए, जो डेटा है उसे प्रदान करिए, यानी कि डेटा को शेयर करिए। लेकिन इसी को ध्यान में रखते हुए चीनी अधिकारियों ने घोषणा की है कि 8 जनवरी से चीन में प्रवेश करने वाले यात्रियों के लिए जो आइसोलेशन है वो उसको अनिवार्य पहले था, लेकिन अब उसको समाप्त कर देंगे। तो चीन के लोग जो विदेश यात्रा करने की अनुमति देंगे। चीनी अधिकारियों ने घोषणा की है इसी बीच कि 8 जनवरी से चीन में प्रवेश करने वाले जो यात्री हैं उनके लिए आइसोलेशन अनिवार्य था, अब उसे अनिवार्य नहीं रखा गया और चीन अपने यात्रियों को विदेश में मतलब फॉरेन कंट्री जाने की जो है वो अनुमति अब देगा। वो जो लोग हैं, पहले जो प्रतिबंध था वो अब फिलहाल उसमें हटा दिया गया और कहा है कि जो फॉरेन यात्रा पर जाना चाहते हैं वो जा सकते हैं। लेकिन इसी बीच भारत, फ्रांस, इटली और अमेरिका, जापान और कनाडा की तरफ से ये घोषणा की गई है कि अगर चीन से स्पेशली जो फ्लाइट्स आ रही हैं उनके जो वहाँ से जो लोग आ रहे हैं उनको अपने फ़ोन में अपनी कोरोना की जो निगेटिव रिपोर्ट है उसको रखना अनिवार्य है। यानी कि जो लोग चीन से अमेरिका, भारत, जापान या किसी भी देश में जा रहे हैं, कनाडा में जा रहे हैं, तो उनके पास निगेटिव रिपोर्ट होना बहुत ज़रूरी है और अगर नहीं होती है तो हो सकता है आपको देश में एंट्री भी ना मिले। तो 30 दिन के लिए हालांकि यही लागू रहेगा और अधिक से अधिक डेटा उपलब्ध कराने पर इसका पुनर्मूल्यांकन, यानी कि कहा जा रहा है कि अगर चीन इस पूरे मामले को लेकर डेटा अगर उपलब्ध कराता है तो उस पर फिर से विचार किया जाएगा। लेकिन फिलहाल अभी यही है कि अगर आप चीन से आ रहे हैं या चीन से किसी भी देश में कोई भी नागरिक जाता है तो उसे नेगेटिव रिपोर्ट रखना होगा और आइसोलेशन अनिवार्य हो गया है। अगर आपकी रिपोर्ट नेगेटिव नहीं होती है तो आपको क्वारंटाइन होना पड़ेगा। इस तरह के जो नियम है वो सामने आ रहे हैं, क्योंकि लगातार डेटा को लेकर ये कहा जा रहा है कि चीन जो है वो डेटा शेयर नहीं कर रहा है। आपकी इस पर क्या राय है, हमें कमेंट में ज़रूर लिखिए।